मैं बोली मेरा तीस तारीख को विदाई है, मैं जाऊंगी घर अपने। तो बोला कम से कम एक बार आके मिल कर बात कर लो। तो रात को नौ बजे मैं चली गई बात करने के लिए, तो तीन चार लोग थे। मैं यही चाहती हूँ और मुझे रखे, क्योंकि मेरी एक बार शादी हो चुकी थी, नाते रिश्तेदार में पूरी इज्जत पापा का नहीं रह गया। और ऑलरेडी मैं पापा के घर में रह, मुझे खुद शर्मिंदा हो रहा है कि हम
घर पे कितने दिन तक रखा आपको?
एक रात रख, जैसे आज रात को आए, रात बीता और सुबह ही मतलब उसी रात को ही मुझे मारे पीटे और फिर सुबह ही घर से बाहर निकाल दिए मार के।
प्रयागराज जनपद की एक बिटिया है जिसके साथ ऐसा कुछ वाक़या हुआ मोहब्बत करने के बाद कि आप शायद सुनेंगे तो आप चौंक जाएंगे और मोहब्बत करने वालों पर किनसे मोहब्बत किया जाए इस चीज़ पर शायद आप भी यकीन ना करेंगे। इनसे मैं बातचीत करूंगा, इस दौरान समझने की कोशिश करूंगा कि आखिर इनके साथ क्या-क्या मामला हुआ, क्या-क्या वाक़या हुआ, उन चीज़ों को मैं जानने की कोशिश करूंगा। मैं नाम तो आपका पूछूंगा नहीं और मैं सबसे पहले यही जानने की कोशिश करूंगा क्योंकि आप जिस तरीके से आपके पिताजी और आप दर दर भटक रहे हैं न्याय के लिए, कहीं ना कहीं ये आप लोगों को समाज भी अब कोस रहा है, आपके पिता को, आपको, कि आपने ऐसा कुछ कदम उठाया कि आज समाज में आपके पिता के लिए, पिता को कुछ कहा जा रहा है, आपको कुछ कहा जा रहा है। मामला क्या है पूरा ये हमको आप बताइए पहले कि वो लड़का कौन था जिससे आप प्रेम करती थी?
वो मेरे गांव का लड़का था। मेरे गांव का लड़का था, अभिषेक यादव है। उस मेरी शादी नहीं हुई थी, उसके पहले हम बातचीत करते थे।
अच्छा, कितने समय आपकी बातचीत चली उनसे?
हाँ, वो दो तीन साल हुआ था।
उसके बाद
हुआ था भी पापा मेरे शादी, मेरे पापा उन लोग अपनी खुशी से शादी किए। मेरा लड़का पापा दिखाए थे और मैं बोली हाँ पापा पसंद है, हम राजी थे। मेरे पापा मेरी शादी किए, हम गए अपने ससुराल गए, वहाँ से हम एक हफ्ता बाद आए। तो वहाँ हम गए, इसके पास फ़ोन नहीं लगा लड़के के पास। वो बोला फ़ोन क्यों नहीं की? जब मैं घर पर पूछने लगा, मैं बोली मेरा तीस तारीख को विदाई है, मैं जाऊंगी घर अपने। तो बोला कम से कम एक बार आके मिल कर बात कर लो। तो रात को नौ बजे मैं चली गई बात करने के लिए, तो तीन चार लोग थे, हमें किडनैप करके लेके गए।
तीन चार लोग आपको किडनैप करके ले गए हैं? कौन कौन थे उनके साथ में आपको पता है?
ये कुश पांडे थे और राम सकल थे, विशाल, अरे कुश पांडे थे, राम सकल थे और विशाल श्रीवास्तव थे।
और वो लड़का भी था?
हाँ, और लड़का भी था, अभिषेक यादव।
क्या नाम था उसका? क्या कहकर बुलाया था आपको वो?
बोला कि अब तो शादी तुम्हारी हो गई है, मैं उसके पहले बार तुम मुझसे शादी नहीं की। मैं बोली तुम दूसरे बिरादर हो, हम नहीं करेंगे तुमसे और तुम्हारे घर वाले रखेंगे नहीं। बोले ठीक है जाओ कर लो। फिर वही किया कर लिए। वही उसे बोला किसी की मैं बदला निकाल रहा हूँ। जब मुझे किडनैप करके लेके गया तब बताया मेरे को।
अच्छा, शादी को लेकर आपने बातचीत नहीं किया था अपने परिवार से, उसी लड़के से? ऐसा कुछ नहीं, पहले कुछ नहीं हुआ था?
नहीं, मैंने घर वाले भी नहीं जानते थे कि हम बातचीत करते हैं।
अच्छा, उसके पहले घर वाले नहीं जानते थे?
नहीं, बिल्कुल नहीं पता था।
हाँ, फिर कहाँ ले गया था आपको वो?
मुंबई लेके गया था मेरे को।
मुंबई। जब आप शादी के दौरान आप अपने घर पर गई थी, घर से आप फिर वापस आई, फिर आपको दो तीन दिन बाद आपकी विदाई होनी थी।
हाँ।
जिस दिन विदाई होनी थी उसके एक दिन पहले की बात है ये?
हाँ, जैसे कल विदाई होने वाली है, आज रात को ही मैं नौ बजे चली गई थी बात करने के कि कल सुबह हम चले जाएंगे। तो बोला आके मिल लो, कल चले जाओगे। मैं ठीक है, तो वो चले गए।
कैसे आपने यकीन कर लिया कि आपने रात को नौ बजे घर से निकल गए उससे मिलने के लिए?
पहले बातचीत होती थी, हमें विश्वास था, भरोसा था, हमें बोले चलो अब शादी हो गया, कम से कम ऐसा कोई काम करेगा नहीं, इसलिए हम चले गए थे।
मुंबई लेकर गया आपको?
हाँ, मुंबई लेके गया।
क्या किया मुंबई ले जाकर?
मुंबई गया, लेके रखा था, मुझे बांध कर रखा था वहाँ पे।
मुंबई में बांध कर रखा था आपको?
हाँ, बांध के एक रूम में रखा था मेरे को, मारता था पीटता था और मैं गहना पूरा पहनी थी क्योंकि मुझे सुबह जाना था, विदाई होने वाली थी मेरी, तो मेरा वो निकाल के सब बेच उच के दारू पीता था, मारता था पीटता था। फिर घर वाले को जब बताया तो पूछा कि मैं पापा पास फ़ोन लगा, मैं बोली पापा वो लड़का शादी कर लिया जहाँ मेरा विदाई होने वाला था, वो बोला वो दूसरा शादी कर लिया। एक हफ्ते मेरे पापा बताएँ, क्योंकि मेरे रिश्तेदारी में मेरी शादी हुई थी।
कौन बोला वो दूसरा शादी कर लिया?
वो लोग
अच्छा, वो लड़का दूसरी शादी कर लिया?
हाँ, दूसरी शादी कर लिया।
मतलब उतने कम समय में आप एक हफ्ते सिर्फ अपने वहाँ घर पे रही थी, उसके बाद तीन दिन बाद फिर जाना था और आप फिर वहाँ पर गई, उसी दौरान उसने शादी कर ली।
हम्म। हाँ, बोला कि तीन दिन की लड़की अंदर आ जाएगी तो हम रख लेंगे, नहीं आएगी तो नहीं रखेंगे। तो जब वो किडनैप करके रखे तो हम कहाँ से आ पाएंगे इतनी दूर से। तो वो बोला कि पंद्रह दिन हो गया, हम अपने शादी करेंगे, तो एक हफ्ते के अंदर कर लिया फिर।
वो उसने एक हफ्ते के अंदर शादी कर लिया?
हाँ, शादी कर लिया एक हफ्ते के अंदर। मंदिर में शादी करके लेकर आया था।
हाँ।
तो पापा लोग बोले, मेरे पापा को सामान भी नहीं दें, बोले कि हम नहीं रखेंगे, अपनी लड़की जाओ रखो, तुम चाहे जहाँ रखो। पापा बोले मुझे नहीं पता था कि मेरी बेटी गई है। वो लोग बोले नहीं है, तुम लोग को पता हो। पापा बोले नहीं पता कि मेरी लड़की जाएगी यहाँ जगह। वो लोग ज़बरदस्ती लेकर गए, हम एफ आई आर दर्ज किए हैं, न्याय ज़रूर मिलेगा। बोले नहीं, हम रखेंगे ही नहीं उसे।
अच्छा, उसने साफ तौर पे मना कर दिया और दूसरी शादी कर ली। तो अब अगर देखा जाए कहीं ना कहीं आप तो अब ना घर की हुई ना घाट की हुई, यही बात, यही तर्क जो है वो आप पे एकदम ऐस- ऐसा ही बैठ रहा कि ना आप उधर की हुई ना आप इधर की हुई। पापा को आपने कब बताया? पापा को कैसे पता चला कि आप उसके साथ चली गई हैं?
पापा को का सुबह विदाई होने वाली थी ना, तो घर वाले सब देखने लगे। खाना खाने के टाइम नौ बजे तो गए थे, दस बजे खाना खाने टाइम हुआ, लड़की कहाँ गई, पापा को नहीं पता था। तो ये हुआ कि सब होगी घर में, खा पी के सोए होंगे। तो ये सोच के सुबह हुई कि चलो विदाई होने वाली है, तो सुबह जैसे उठे देखे तो दिखे नहीं। तो पापा बोले कि गांव का लड़का भी गायब है और ये भी नहीं है, सब गए तो कहाँ गए सब। तो हल्ला होने लगा, तो पापा तुरंत एफ आई आर दर्ज किए मेरे।
अच्छा, एफ आई आर में क्या पापा ने दर्ज करवाया?
हम्म। पापा ने दर्ज किया मेरी बेटी को किडनैप किया है, किडनैप करके लेके गया है। और मैं पूरा गहना पहनी थी, जितना पहनी थी वो सब लिखा। पापा ने बोला कि मेरी बेटी ला के दे और जहाँ मेरी शादी उसकी वो लेके जाए। तो फिर वो बोला जब शादी दूसरा के लिए, तो पापा बोले ये रखे जैसे लेके गया मेरी बेटी को।
अच्छा, पापा ने आपके बोला कि अगर ले गया है तो अब वही रखे।
हाँ।
कितने दिनों तक आपको मुंबई में रखा था वो?
छः महीने रखा था।
छः महीने तक आप थी?
हाँ, छः महीना रखा था।
इतना समय आपने वहाँ पर छः महीने बिताया, किस तरीके से वो आपके साथ बिहेव करता था इन छः महीनों के दिनों में?
दो महीने तो बहुत बुरा कर रहा था। उसके बाद मतलब कि ठीक ही था, दो महीने तो मारता पीटता था। उसके बाद फिर सही से रहता था। फिर घर वाले के कोई कहना है मैं सुनाए में और मुझे मारने पीटने लगा, फिर मुझे छोड़ के चला गया।
छः महीने तक आप उसके साथ रही, हाँ? उसके बाद छः महीने के बाद आपको वो छोड़कर चला गया या फिर आप उससे भाग कर आ गई छोड़कर?
नहीं, वो छोड़ के घर उसके पिता ने फ़ोन लगाया, बोले बेटा हार्ट अटैक आया है। पहले दो बार तो उसका पिता मेरे मुंबई में आए थे हम दोनों को लेने के लिए।
अच्छा।
हाँ, बोले कि चलो बेटा, हम लोग गए थे जुहू घूमने, तो वहाँ जुहू का फ़ोटो है, ससुर भी है, हम भी हैं और लड़का भी है मेरे साथ। फ़ोटो खिंचाए, बोले चलो तुम दोनों को रखेंगे, अब जो मेरा लड़का गलती कर दिया है तो अब दोबारा कोई लेने वाला, पूरा गाँव हल्ला हो गया है, हम रखेंगे तुम्हें। बोले चलो ठीक है, जब पापा राज़ी होंगे तो चलेंगे घर। तो हम लोग चले आए घर। घर आए तो फिर घर पे आते ही मुझे मारा पीटा, मार पीट के फिर मुझे छोड़ के बाहर भगा दिए, बोले कि जहाँ जाना है जाओ, नहीं तो मार के बहा देंगे।
अच्छा, घर पे लेकर आया था साथ में आपको?
हाँ, घर में लेकर आया था, ससुराल में अपने आई थी मैं, अपने घर नहीं थी, ससुराल आई थी।
हाँ।
हाँ।
मतलब आप इसको ससुराल अब मानने लगी थी अपनी, जिसके साथ रह रही थी आप?
हाँ। हाँ, क्योंकि हम वहाँ गए थे तो कोर्ट मैरिज शादी हम लोग नोटिस में किया था शादी, हमें नहीं मालूम था, तो वहाँ हम शादी किए थे मुंबई में, शादी का फ़ोटो है।
अच्छा, शादी आपने कब किया? जब आपको पता चला कि वो लड़का शादी कर लिया उसके बाद तब जाकर आपने
हाँ, तब तब क्या मैं, हाँ, तब मैं कहाँ जाती, तब वही करे ना, जब रखे तो यही रखे, तब ये किया मेरे साथ, तब मैं किया इसके साथ शादी में, बोले अब तो कर लिया, अब मैं कहाँ जाऊँगी, तब शादी किया हम दोनों, फिर करके तब रहने लगे थे हंसी खुशी। तब इसके पापा बोले कि आ जाओ बेटा हम रखेंगे, तो पापा इनके आए, हम लोग नहीं आ रहे थे, तो इस पाप ससुर आए मेरे लो, मेरे लोग को लेने के लिए, तो हम लोग वहाँ से दोनों मिला साथ ही आए, तीनों लोग साथ पे घर पे आए।
अच्छा, आपके ससुर भी?
हाँ, ससुर के साथ आए हम दोनों, तीनों लोग।
अच्छा, फिर यहाँ पे घर पे कितने दिन तक रखा आपको?
हम्म। एक रात रख, जैसे आज रात को आए, रात बीता और सुबह ही, मतलब उसी रात को ही मुझे मारे पीटे और फिर सुबह ही घर से बाहर निकाल दिए मार के।
मतलब एक बार आपको आस लगी होगी, उम्मीद लगी होगी कि शायद अब सब कुछ सही हो गया, अब मैं परिवार के साथ रहूँगी, लेकिन ये नहीं पता था कि आपको फिर वही आखिरी रात होगी उसके साथ।
हाँ, तो उसी रात को मुझे मारे पीटा, उसी रात को लड़के को भगा दिया ससुर ने और फिर सुबह मुझे घर से बाहर निकाल दिया।
सुबह आपको घर से बाहर निकाल दिया, फिर आप कहाँ गई तब?
हाँ, निकाल हाँ, तो मैं अपने घर पे, मैं पुलिस के पास फ़ोन लगाया, एक सौ बारह पे फ़ोन लगाया था।
फिर अपने घर पर गई आप?
हाँ हाँ लगाए थे हम मौके, जब मारा पीटा था तो लगाए थे, तो डांट फटकार के चले गए, तो सुबह घर से बाहर निकाल दिया।
अच्छा, रात में ही?
और मैं पहला नंबर तो ससुर मेरा हफ्ता ही देता है, फूलपुर थाना में पैसा देता है, इसलिए मेरी कोई सुनवाई नहीं होता।
ससुर का क्या नाम है आपके?
अर्जुन नाम है।
अच्छा, अर्जुन यादव।
हाँ, अर्जुन यादव पैसा रोज़ हफ्ता हफ्ता देता है।
हाँ।
मैं फूलपुर थाने में कम से कम पाँच छः बार चुकी और एफ आई आर जब मैंने दर्ज करने गई तो मेरा अपली जिससे मेरे साथ हुआ तो मैं वो वही हिसाब से अप्लीकेसन दे रही, तो वही हिसाब से मेरा अप्लीकेसन से मेरा एफ आई आर दर्ज नहीं किया। चार बार मेरा अप्लीकेसन चेंज करवाया, दरोगा भी नहीं करवाया, इंस्पेक्टर ने भी करवाया मेरा चेंज करवा के, तो अपने मर्जी से वो लोग लिख के और मुझसे जो जैसे साइन करा के तो उस पर नाम से एफ आई आर दर्ज किए।
क्या कुछ हुआ अब तक? प्रशा-, शासन प्रशासन ने क्या कुछ आपकी मदद की?
कुछ मदद नहीं किया। जब फूलपुर जान लिए कि पूरा खरीद के रख लिए है मेरे ससुर ने, तो मैं डीजी के यहाँ अप्लीकेसन दिया, फिर वहाँ से फिर एस एस पी के यहाँ दिया, वहाँ से मैं अखबार में छपवाया, फिर अब मैं मीडिया के सामने आई हूँ, मुझे कोई सुनवाई नहीं हो रहा है।
अच्छा, खबर आपकी अखबार में भी छपी थी?
हाँ, छपवाया था मैंने। जब मुझे न्याय नहीं मिला तो क्या करूँ, तो मुझे करना पड़ा।
हम्म।
अच्छा, न्याय के स्वरूप में आप चाहती क्या है, आपके साथ किस तरीके का न्याय हो?
मैं यही चाहती हूँ और मुझे रखे, क्योंकि मेरी एक बार शादी हो चुकी थी, नाते रिश्तेदार में पूरी इज्जत पापा का नहीं रह गया, और ऑलरेडी मैं पापा के घर में रहे, मुझे खुद शर्मिंदा हो रहा है कि हम कैसे रहें, फिर भी पापा की बेटी हूँ, पापा रखे हैं और बोल रहे हैं कि न्याय मिलेगा वो रखे, और लड़का बोले मैं रखूँगा नहीं। दो बार शादी हो चुकी है, अब मैं तीसरी जगह कहीं नहीं जाऊँगी, वो मुझे रखे, जैसे मैं जिसके साथ किया है वैसे रखे हमें।
कैसे फिर आप भरोसा कर रही हैं उस लड़के पर जिस लड़के ने आपके साथ ऐसा कुछ किया, आप फिर भरोसा कर रही हैं? मानवता के आधार पर अभी एक बार वो मान जाए फिर से कि चलिए मैं रख रहा हूँ आपको, फिर आपको कहीं ले जाए, फिर आपके साथ ऐसा कुछ करे।
नहीं तो लिखा पढ़ी के साथ रखेगा ना, लिखा पढ़ी के साथ रखे हमें।
लिखा पढ़ी तो आपके कोर्ट ने भी दिया था, कोर्ट मैरिज आपने किया है, उसके बेस पर भी तो उसके ऊपर कुछ कार्रवाई नहीं हो पा रही है।
हाँ कि ये तो पहले से लड़का फाड़ डाला था, तो एक दो पेज था मेरे पास, Facebook पे डाले थे तो मेरे भाई लोग निकाले थे, उसी से हम कार्रवाई कर रहे हैं। पर अब पहला नंबर तो ससुर ने पैसा दे दे खरीद लिया ना, क्योंकि हम गरीब घर के पड़ते हैं, हम पैसा दे नहीं सकते उतना जितना ये दे देते हैं। दो ट्रक चलाते हैं, खुद का है, दो ट्रक है चलाते हैं ससुर मेरा, तो वो देते हैं पैसा मेरी, इसलिए कोई और सुनवाई नहीं हो रहा है। अब धमकी धमकी तो रोज़ मिलता है कि तुम्हें जो कार्रवाई कर रहे हो बंद कर दो, नहीं तो हम मार के बहा देंगे।
अच्छा, वो इस, इस तरह से धमकी देते हैं।
हाँ, ससुर रोज़ धमकी देता है, दारू पीते हैं, रोज़ धमकी देते हैं। तीन चार जो लोग नाम बताएं, ये लोग आते हैं दारू पी के पी के धमकी दे के जाते हैं। घर के सामने मेरे दुकान है, उससे बैठ के गाली देते हैं, धमकी देते हैं कि देखो शायद डर जाए। मैं बोली नहीं डरूँ, जब मेरे साथ ऐसे किया है तो मुझे रखें।
अच्छा, जो और च- तीन लोग उसके दोस्त थे उनके नाम भी एफआईआर किया आपने?
हाँ, नाम किए तो वो बता तो रहे ना, वो दरोगा ने लिखा ही नहीं, मेरा एप्लीकेशन चेंज करके अपने नाम से पुलिस एक लिखा और लिख के मुझे साइन करवाया। हाँ, मेरा चार बार एप्लीकेशन चेंज किया, हम्म, चार बार एप्लीकेशन चेंज किया, उनके नाम से एफ I R दर्ज लिखा ही नहीं। मैंने बोला लिखो ये मेरे साथ ऐसा किया है, क्योंकि पैसा देते, पैसे के बल पे मेरा एफ I R दर्ज लिखा ही नहीं उनके नाम से।
अ, शासन प्रशासन रो- अनुरोध है कि अगर एक बिटिया को न्याय नहीं मिल पाएगा, जहाँ प्रधानमंत्री जी कहते हैं बेटियों की बात करते हैं, बेटियों के सम्मान की बात करते हैं, बेटियों की इज्जत की बात करते हैं, लेकिन एक बिटिया देखिए किस तरीके से दर दर भटक रही है। गलती तो इन्होंने किया ही है, क्योंकि इनकी जब शादी हो चुकी थी तो फिर इन्होंने ऐसा कदम उठाया। इनको भरोसा था अपने शायद मोहब्बत पर, अपने प्यार पर कि हमारा प्यार हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं करेगा। उसी भरोसे पर ये ऐसा कुछ की और फिर इनके साथ ऐसा कुछ हुआ कि आप देखिए खामियाजा क्या कुछ इन्हें मिला। और एक पिता इनको ले लेकर दर दर भटक रहा है। वो पिता जो समझिए आप उस पिता की बेबसी को अपने बेटी को अपने घर पर रख रहा है, सारा कुछ जानते हुए कि हमारी बेटिया ने हमारा हमारे साथ ऐसा कुछ किया, हमारे समाज में रहने लायक एक तरह से अगर कहें तो, लेकिन ये समाज है, समाज तो इस तरफ भी चलता है उस तरफ भी चलता है। बड़े लोग अगर ऐसा कुछ कर दें तो कुछ नहीं होता, लेकिन ज़्यादातर समाज में जो भी कुरीतियाँ होती हैं वो छोटों लोग, जो छोटे स्तर के लोग होते हैं उन्हीं के साथ ऐसा कुछ होता है। अब ये दर दर भटक रही हैं कि इन्हें न्याय मिल जाए। अब इनको अभी फिर से भरोसा है कि मैं उसी के साथ रहूँगी, लेकिन आप भरोसा इस तरीके से कैसे कर पा रही हैं, ये तो कहीं ना कहीं ये भी चीज़ सोचने वाली है कि जिस लड़के ने आपके साथ ऐसा कुछ किया आप फिर उसी के साथ रहने वाले हैं, रहने के लिए तैयार हैं।
ऐसा नहीं हो रहा कि आप वैसे तो अब मुझे लगता है कि आपको शायद अब और कोई किसी के साथ
नहीं, अगर और किसी कैसे हम कर सकते हैं, क्योंकि रिश्तेदारी में तो एक बार हो चुका है, अब पूरी रिश्तेदारी में और कोई हाथ मेरा लेगा? कोई नहीं लेगा। और दूसरी बार ये कर लिया, दो बार शादी हो चुकी है मेरी, तो हम कहाँ जाएँ? हम मेरे पास तो भी नहीं चाह रहे ना, हम कहाँ जा सकते तो यही रखे ना।
हम्म।
हाँ।
अभी आप लोग कहाँ गए थे? इलाहाबाद गए थे, प्रयागराज?
हाँ, इलाहाबाद गए थे।
क्या क्या इस इसी मामले को लेकर?
हाँ, इसी मामले के लेके गए थे, तो तेरह तारीख की मेरी तारीख लगी है, हम जाएँगे देखने के लिए, अभी हुआ नहीं है।
हम्म।
अंदर होकर बोला कि चार्जशीट लगा ली है, तो वही हम देखने गए थे, तो देखे नहीं लगाया था।
अच्छा, चार्जशीट अभी नहीं लगी हुई है।
हाँ, नहीं लगे, बोला कि लगाएँ आज।
कितना समय बीत गया आपको?
एक दो महीना हो गया। हाँ, दूसरी एफ आई आर दर्ज कराने दो महीना हो गया, और मई में जब वो लेके गए थे तो छः में छः सात महीना हो गया। दो एफ आई आर दर्ज मैंने करवाया, अभी मेरी कोई सुनवाई नहीं हुई है। हाँ।
ये हालत है। आप समझिए कि एक बिटिया को कैसे न्याय मिलेगा, बड़ा सवाल है शासन प्रशासन के ऊपर। अब देखना ये होगा कि आगे क्या अंजाम होगा। मोहब्बत तो इन्होंने किया था, लेकिन शायद अब मोहब्बत ने इनके साथ ऐसा कुछ दिया, आप समझिए इन्हें शायद ऐसी उम्मीद नहीं रही होगी अपने मोहब्बत के ऊपर कि हमारे साथ ऐसा कुछ वो करेगा। लेकिन सोचिए कि ऐसा कुछ अगर हो ही गया है तो अब बिटिया को न्याय चाहिए, क्योंकि ये बेटी दर दर भटक रही है, अब ये मजबूर है, क्योंकि अब शायद ये समाज का कोई भी पर्सन, मुझे नहीं लगता कि कोई भी सदस्य या कोई भी लड़का भी इनको अपनाने को तैयार होगा। इनको भी ये जहन में इनके होगा, इनके परिवार के भी ये जहन में होगा कि अब हमारी बिटिया को कौन ले जाएगा, किसके साथ मैं अपने बिटिया का ब्याह फिर से करूँगा। इसी चीज़ को लेकर ये लोग फिर से उम्मीद जता रहे हैं, इनको फिर से अब भरोसा लग रहा है कि मैं उसी के साथ रहूँगी। लेकिन शासन प्रशासन से अनुरोध है कि इस मामले को संज्ञान में ले, क्योंकि ये मामला छोटा नहीं है। एक बिटिया अभी कुछ गलत हो जाए बिटिया के साथ तो फिर कौन समझेगा, फिर कहाँ मिल पाएगा बिटिया को न्याय। और अगर इसी तरीके से बेटियों को न्याय दिला जाए, न्याय दिलाया जाएगा तो कहाँ बेटियों का सम्मान हो रहा है, कहाँ बेटियों का इज्जत हो रहा है, कहाँ सरकार जो बेटियों की बात करती है किस तरीके से होगा। इसलिए मैं चाहूँगा कि शासन प्रशासन को इस मामले को संज्ञान में लेकर जो भी उचित है, जो बेटियाँ चाहती हैं, उस चीज़ पर शासन प्रशासन को काम करना चाहिए। धन्यवाद।